स्रिवान थावर्तिन गहलोज जी, मुक्यमंत्री स्री बसवराज बुम्बाई जी, स्री यूदवीर कृष्णदात क्यामराजा वाडियार जी, जी, राजमाता प्रमधा देवी, मंत्री सी सरवानन सोनवाल जी, देश और विश्व भर के सभी लोगों को आठवे अंतराष्टिय योग दिवस की हारदिक शुप कामनाई, आज योग दिवस के अवसर पर मैं करनाटक की सांस्कृतिक राजधानी, अध्यात्म और योग की धर्ती मैं सुरू को प्रणाम करता हूँ, मैं सुरू जैसे भारत के अध्यात्मिक केंद्रों ने, जिसी योग उर्जा को सदियों से पोशित किया, आज वो योग उर्जा विश्व स्वास्त को दिशा दे रही है, आयोग वैस्चिविक सहयोग का पारस्पारिक आधार मन रहा है, आज योग मानो मात्र को निरोग जीवन का भी सवास्त दे रहा है, हम आज सुवह से देख रहे हैं कि योग की जो तस्वीरें कुछ वर्ष पहले केवल घरों में, आध्यात्मिक केंद्रों में दिखती थी, वो आज बिश्व के कौने कौने से आ रही है, ये तस्वीरें आत्मिक बोध के विस्तार की तस्वीरें हैं, ये तस्वीरें एक सहच, स्वाभावी और सांजी मानविये चेतना की तस्वीरें हैं, खास तोर पर तब जब दुनिया ने बीते दो सालों में सदी की इतनी बड़ी महामारी का सामना किया हो, इन परिस्तितियों में देश, द्वीप, महाद्वीप की सिमाओं से उपर, योग दिवस का ये उत्सा, ये हमारी जिवडता का भी प्रमान है, योग अब एक वैश्विक परवबन गया है, योग किसी व्यक्ति मात्र के लिए नहीं, संपूर्ण मानवता के लिए हैं, इसलिए, इस बार, अंतर राष्टिय योग दिवस की थीम है, योगा फॉर हुमेनिटी, मैं इस थीम के जरिये, योग के इस संदेश को, पूरी मानवता तक पहुचाने के लिए, उनाइटेड नेशन्स का, और सभी देशों का, रजय से धन्यवाद करता हूँ, मैं दुनिया के सभी नागरिकों का भी, सभी भारतियों की तरफ से, अभिनंदन करता हूँ, साथियों, योग के लिए, हमारे रुषियों ने, हमारे महर्शियों ने, हमारे आचारियों ने कहा है, शांतिम योगेन बिन्दती, इट मिन्स, योगा ब्रिंग पीस पर अस, the peace from yoga, is not only for individuals, yoga brings peace to our society, yoga brings peace to our nations and the world, and yoga brings peace to our universe, this might feel an extreme thought to someone, but our Indian sages have answered this with a simple mantra, यत्पिंडे तत्वरम्मने इस whole universe starts from our own body and soul. The universe starts from us and Yoga makes us conscious of everything within us and builds a sense of awareness. It starts with self-awareness and proceeds to awareness of the world. When we become aware of ourselves and our world We begin to spot things that need to be changed Both in ourselves and in the world These may be individual lifestyle problems Or global challenges like climate change and international conflicts Yoga makes us conscious Competent and compassionate towards these challenges Millions of people with a common consciousness and consensus Millions of people with inner peace Will create an environment of global peace That's how yoga can connect the people That's how yoga can connect the countries And that's how yoga can become a problem solver for all of us साथियों भारत में हम इस बार योगा दिवस हमें एक ऐसे समय पर मना रहे हैं जब देश अपनी आज़ाजी के 45 वर्ष का परव मना रहा है अमरित महोचव मना रहा है योग दिवस की ये वापकता ये श्विकारियता भारत की उस अमरित भावना की श्विकारियता है जिसने भारत के स्वतंत्रता संग्राम को उर्जा दी थी इसी भावना को सेलिब्रेट करने के लिए आज देश के 75 अलग अलग शहरों के 75 एतिहासिक स्थनों के साथ ही अन्य नगरों के लोग भी आतिहासिक स्थानों पर योग कर रहे हैं जो एतिहासिक स्थान भारत के इतिहास के साथशी रहे जो स्थान सांस्कृतिक उर्जा के केंद रहे हैं वो आज योग दिवस के जरिये एक साथ जुड़ रहे हैं इस मैसुरू पहलेज का भी इतिहास में अपना विशे स्थान है भारत के एतिहासिक स्थलों पर सामोहिक योग का अनुभाव भारत के अतीत को भारत की विविदता को और भारत के विस्तार को एक सुत्र में पिरोने जैसा है अंतरास्ट्य स्तर पर भी हमने इस बार गाडियन रिंग अफ योगा इस गाडियन रिंग अफ योगा का ऐसा ही अभिनाव प्रयोग अज पूरे विश्वभन में हो रहा है दुनिया के अलग-अलग देशों में सुर्योदय के साथ सुर्य की गती के साथ लोग योग कर रहे हैं योग से जुड रहे हैं जैसे जैसे सुर्य आगे बढ़ रहा है उदय हो रहा है उसकी प्रथम किरण के साथ अलग अलग देशों में लोग साथ जुड़ते जा रहे हैं पूरी पुत्री के चारों और योग की रिंग बन रही है यही है गाडियन रिंग अप योगा योग के ये प्रयोग स्वास्त संतुलन और सहयोग के अद्भूत प्रेना दे रहे हैं साथियों दुनिया के लोगों के लिए योग आज हमारे लिए केवल पार्ट अफ लाइफ नहीं है प्लीज निमाइड ये पार्ट अफ लाइफ नहीं है बलकि योग अब वे अफ लाइफ बन रहा है हमारा दिन योग के साथ शुरू हो इससे बहतर शुरुवाद क्या हो सकती है लेकिन हमें योग को किसी एक खास समय वर्थान तक ही सिमित नहीं रखना है हमने देखा भी है हमारे यहाँ घर के बड़े हमारे योग साधक दिन के अलग अलग समय में प्राणायम करते हैं कई लोग अपने ओफिस में भी काम के बीच में कुछ देर दंडासन करते हैं फिर दोबारा काम शुरू करते हैं हम कितने भी तनावपूर्ण माहोल में क्यों नहों कुछ मिनीट का ध्यान हमें रिलस्ट कर देता है हमारी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देता है इसलिए हमें योग को एक अतिरिक काम के तोर पर नहीं लेना है हमें योग को जानना भी है हमें योग को जीना भी है हमें योग को पाना भी है हमें योग को अपनाना भी है और हमें योग को पनपाना भी है और जब हम योग को जीने लगेगे योग दिवास हमारे लिए योग करने का नहीं बलकि अपने स्वास्त, शूख और सांती को सलिप्रेट करने का माध्यम मन जाएगा साथियों आज समय है कि हम योग से जुड़ी अन्त संभावनाओं को साकार करे आज हमारे युवा बड़ी संखाय में योग के छेत्र में नएने आइडियाज के साथ आ रहे हैं इस दिशा में हमारे देश में आयुष मंत्राले ने स्टार्ट अप योगा चलेंज भी लॉंच किया है योग के अतीक को योग की यात्रा को और योग से जुड़ी संभावनाओं के लिए यहां मैं सुरू के दसरा ग्राउंड में इनोवेटिव डिजिटल एग्जिबिशन भी लगी है मैं देश के अरदुनिया के सभी युवाओं में से इस तरह के प्रयासों से जुड़ने का आवान करता हूँ मैं वर्स 2021 के लिए प्राइम मिनिस्टर एवोर्स पर आउस्टेंडिंग कॉंट्रिबिशन फर प्रमोशन एंड डेवलोपेंट अव योगा के जो बिनर्स है मैं उन सभी बिनर्स को रिदय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ मुझे विश्वास है योग की ये अनादी आत्रा अनंत भविश्की दिशा में ऐसे ही अनवरत चलती रहेगी हम सर्वे भवन्तु सुगिनह सर्वे संतु निरामया के भाव के साथ एक स्वस्थ और शान्तिपुन विश्व को योग के माध्यम से भी गती देंगे इसी भाव के साथ आप सभी को एक बार फिर योग दिवस की बहुत बहुत चुपकामनाएं बहुत बहुत बधाई धन्यवाद